So hello everyone, welcome to IFAS, all the CUET aspirants. जो भी आप लोग अभी के लिए, ठीक है, अभी के लिए क्या कर रहे हो, फॉर्म फिलअप कर रहे हो। आप लोगों को पता होगा कि अभी फॉर्म फिलअप आप लोगों को चल रहा है, जो कि ट्वेंटी फिफ्थ और ट्वेंटी सिक्स तक आपका चलेगा। तो और, और एक, एक हफ्ता बचा है, अच्छे से फॉर्म फिलअप करना। बट उसमें से आपके पास काफ़ी सारे डाउट्स रहते हैं कि अगर आपका ईमेल एड्रेस नहीं है तो can I use my friend's email address when registering for. Definitely इसका आंसर अगर आपको देखना है तो मैं इसका आंसर यहाँ पे दिखाता हूँ कि जी नो, आप अपना जो दोस्त है, अपने दोस्त का ईमेल एड्रेस बिल्कुल ही यूज़ नहीं कर सकते, बिल्कुल ही रजिस्टर नहीं कर सकते, ठीक है। Registering for, so no applicant should use, so the applicant should use only their own valid and unique email addresses, as all communications will be made on the registered email ID और SMS। That means जो भी ईमेल आईडी आप प्रोवाइड करोगे उसी ईमेल आईडी के थ्रू आपके साथ सारे कनेक्शंस, कम्युनिकेशंस किया जाएगा। इसका मतलब समझ में आ रहा है क्या? तो दैट मीन्स ये हो जाएगा आपके पास कि आप बिल्कुल ही किसी और का ईमेल एड्रेस यूज़ नहीं कर सकते, आप किसी और का ईमेल एड्रेस यूज़ नहीं कर सकते। तो आई थिंक ये छोटा सा वीडियो है, बट ये बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन इन्फॉर्मेटिव होगा, क्योंकि आप लोग अभी फॉर्म फिलअप करने में बिजी हो, तो फॉर्म फिलअप करने के टाइम ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखना, ठीक है। तो हमेशा खुद का मोबाइल नंबर, कुछ एक particular mobile number as well as एक पर्टिकुलर ईमेल आईडी आप लोग कोशिश करना रख लेने के लिए, ताकि कोई भी अगर कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस के लिए आप लोग तैयारी कर रहे हो, उसमें फॉर्म फिलअप करो तो उसी एक ईमेल आईडी को आप यूज़ करो हर जगह, ताकि एक ही जगह पे आपके सारे इन्फॉर्मेशंस आते रहेंगे। तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हो जाएगा। और अपने दोस्त का कभी भी ईमेल आईडी यूज़ मत करो, ठीक है, क्लियर है? So that's all, thank you, thank you for watching and happy learning, thank you.